महेंद्र सिंह धोनी वैसे तो बहुत ही कूल काम कस्टमर माने जाते हैं, बहुत कूल काम कंपोज रहते हैं, लेकिन जब वो उनका गुस्सा बाहर आता है ना तो वो बहुत अपने आप को रोक नहीं पाते। एक ऐसा ही इंसिडेंट यहाँ पर उनके पूर्व साथी खिलाड़ी टीम इंडिया में भी, चेन्नई सुपर किंग्स में भी, आ, मोहित शर्मा ने, उन्होंने एक बड़ा खुलासा किया। उन्होंने कहा कि एक समय था जब महेंद्र सिंह धोनी को इतना गुस्सा आ गया था कि उन्होंने एक साथी खिलाड़ी को कह दिया था कि भाई बेवकूफ तू नहीं, बेवकूफ मैं हूं। जी हाँ, ये लाइन का प्रयोग किया था। और जो साथी खिलाड़ी थे उनका नाम है दीपक चहर। और हम सभी जानते हैं महेंद्र सिंह धोनी और दीपक चहर का जो एक बॉन्ड है, एक जो रिलेशनशिप है, कितना स्ट्रांग है। लेकिन महेंद्र सिंह धोनी डांटते भी भर के हैं, उनको अच्छे से डांटते हैं, धागा खोल देते हैं डांटते डांटते। यहाँ पे अगर आप देखिए क्या पूरा वाकया था, वो मोहित शर्मा ने एक पॉडकास्ट में बताया। उन्होंने साफ तौर पर यह बात कही कि एक समय था 2018-19 का ipl चल रहा था और महेंद्र सिंह धोनी ने यानी कि माही भाई ने उनके मना किया था दीपक चहर को, आप नकल बॉल मत डालना। लेकिन उसके बाद भी दीपक चहर ने बैक टू बैक दो बार नकल बॉल डाली और जिसमें मुझे याद आ रहा है वो मैच में एक बॉल वाइड भी हो गई थी, तो वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा क्रूशियल स्टेज में मैच फंसा हुआ था csk के लिए। और वहां पे जो एक्सपेरिमेंट्स ट्राई कर रहे थे दीपक चहर, वो महेंद्र सिंह धोनी को पसंद नहीं आए यहाँ पे। और वो जब दीपक चहर के पास गए, उन्होंने साफ तौर पे बहुत गुस्से की टोन में उनसे कुछ बातचीत करते हुए नजर आ रहे थे। और अब वो खुलासा ये हुआ है कि दीपक चहर को कहते हैं कि भाई बेवकूफ तुम नहीं, बेवकूफ मैं हूं जो तुझे मना कर रहा हूं कि ये नकल बॉल मत डाल, इस वक्त जरूरत नहीं है इस चीज की, लेकिन तुम तो बार बार वही चीज करोगे जिसको मैं मना कर रहा हूं। यानी कि महेंद्र सिंह धोनी जब गुस्सा करते हैं, वैसे तो गुस्सा करते नहीं है, काफी कूल काम कंपोज्ड रहते हैं, लेकिन जब गुस्सा करते हैं तो उनका जो गुस्सा होता है वो बेहद ही खतरनाक होता है। और कहीं ना कहीं वो रिस्पेक्ट भी है खिलाड़ियों की। बाकी अगर आप देखें बाकी खिलाड़ी उनको रिस्पेक्ट भी पे करते हैं कि कोई बात नहीं, हमारे भाई भाई हैं, अगर वो गुस्सा भी कर रहे हैं हम उनकी बात सुनेंगे, क्योंकि वो betterment of their cricket, improvement of their cricket के बारे में बात करते हैं। और इसलिए मोहित शर्मा ने कहा कि कोई बात नहीं, लेकिन दीपक चहर को डांट बहुत पड़ती है। वैसे आप लोग जब महेंद्र सिंह धोनी को गुस्से में देखते हैं तो गुस्से वाले धोनी आपको ज्यादा पसंद है या फिर कूल काम कंपोज्ड वाले धोनी पसंद है? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में यहाँ पर दे सकते हैं।